अलो एवरिवन, वेलकम टू स्टार आईक्यू, आज है 23 अप्रेल और 23 अप्रेल 2021 के हरियाना करेंट अफेर, इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ, अगर आप स्टार आईक्यू पे पहली बार आएं हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भू और प्यारे बच्चों, अगर आप मुझसे अनेकैडमी पे पढ़ना चाहते हैं, तो आप मुझे फॉलो कीजिएगा, अनेकैडमी पे, डिस्क्रिप्शन बाक्स में मेरा प्रोफाइल का लिंक दे रखा है, आप उसको क्लिक करके मुझे फॉलो कर लीजिएगा, अनलोग को कोड है मेरा स्टार आइक्यू, आप अनलोग कोड स्टार आइक्यू यूज कीजिएगा, जिससे आप लोगों को मेरी क्लासिस जो है, वो इसली फ्री ओफ कोस्ट देखने को मिलेगी, आज शाम की क्लास अनेकैडमी पे आपको पहली क्लास मिलेगी, पांच बजे की, दूसर भी ऐसे ही कुछ सेडिल रहेगा, डेली हम लोग पढ़ा करते हैं, NCRT और बायो जो है हम लोग रेगुलर पढ़ रहे हैं, तो आप लोग मिस मत करिएगा इन सभी क्लासिस को, चलिए बढ़ते हैं, आगे कल आप से सवाल पूछा था, उसका सही जवाब क्या होगा, कि भार पांच गोल्ड थे, पांच में से चार हर्याना ने जीत लिए, ये आपके लिए एक इपॉटन्ट सी बात है, जो याद रखने थी, आज का पहला क्यूस्टन क्या होगा जी, बेहद इपॉटन्ट क्यूस्टन है, हाली में हर्याना, हर्याना की किस प्रवता रोही ने, ने नेपाल की सबसे खतरनाक चोटी, जिसका नाम है लोबुचे, इसको फते कर लिया, नेपाल की बहुती खतरनाक कही जाने वाली एक चोटी है, जिसका नाम है लोबुचे, और इसको फते किया है, रिसेंटली, हिसार डिस्टिक की रहने वाली, जिसका नाम है अनिता इन्होंने फते किया है C option जो है इस question का answer हमारा जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा परवतार हो ही है अनिता कुंडू और इन्होंने जो है ना 6,119 मिटर ठीक है ना 6,119 या यू कहिएगा आप लोग 619 मिटर उंचा माउंट लोगुचे और इसको 24 घंटे लगातार चड़ाई क करके जो है यहां पर अभी रिसेंटली इन्होंने त्रंगा जो है फिराया है अनिता कुंडू जो है वो माउंट लोहट से के अभियान पर निकलेगी जिसकी उंचाई है 8,516 मिटर यह उंचाई माउंट एवरेस्ट के लगबग लगबग एक समान ही मानी हैंगा आप लोग इनके सहोगी का नाम रमेश है इन्होंने बताया कि दुनिया में 8,000 से जादा की उंचाई की चोटिया 14 है टोटल और 7 समीट अभियान के बाद अनिता जो है वो 14 चोटियों को फते करने वाली है 14 में से 2 उंची चोटियों को अनिता अभी तक फते जो है कर चुकी है और 3 च उंची चोटी विंसन मासिफ पे इन्होंने चढ़ाई करी है अफरिका की सबसे उंची चोटी किली मंजारों पे चढ़ाई कर चुकी है यह और आपकी सबसे उंचे परवत का नाम एलबस है इस पे चढ़ाई कर चुकी है दक्षने अमेरिका का एकांग गुआ है इस पे उत्री अमेरिका के देनाली पे भी इन्होंने संघर्स किया था, माउंट एवरेस्ट के जैसा ही माउंट मनासलू है, इस पे भी इन्होंने जो है चड़ाई की है, और इन सभी की वज़े से इनको तेंजिंग नार्गे नैसनल अवोड दिया जा चुका है, 2013 में नेपाल के रस्ते इन्होंने माउंट एवरेस्ट फते किया था, 17 में चीन के रस्ते माउंट एवरेस्ट फते किया था, और दोनों ही रस्तों से माउंट एवरेस्ट फते करने वाली देश की पहली बेटी भी बनी थी, हर्याना का काफी important कि उसने एक्जामें आया भी बह अठारा में दुनिया की साथ सबसे उंची परवच चोटियों पे अपने अभियान के तैत अफरीका की किली मंजारों, यूरोप की जो है अलबूर्स, अंटार्टिका की विंसन मासिफ, दक्षिन अमेरिका की अकांगुआ, आस्टेलिया का कार सेंडर्स पिरामिड इन पे हिसार की रहने वाली है, हिसार के गाम फरीदपूर यहां की रहने वाली है यह, तो काफी इपाटन्ट है, 2001 में इनके पिता की मोध हो गी थी, और उस बाद इन्होंने जो है कबड़ी खेलना बंद कर दिया था, वैसे पहले कबड़ी खेला करती थी, 2008 में यह हर्याना पुल लगाने का निरिने लिया गया है, नई निती 20 मई 2021 से कब तक के लिए होने वाली है, तो यह नई निती 20 मई 2021 से लेके जो है, वो अगले साल 19 मई 2022 तक की होगी, यानि की B option जो है, इस question का answer हमारा वो बिलकुल चीक रहने वाला है, यह point आप लोगों को इतना ही याद रखना ह और इस आप लोगों को इतना याद रखना है कि इस नई आपकी जो यह exercise policy आई है, इसमें हुआ क्या है सर, इसमें सराब महंगी हुई है, तो आप tension मत लीजिएगा ठीक है ना, जो देशी सराब है, वो 15 रूपे पर bottle महंगी हुई है, बाकि हर चीज महंगी हुई है, और सरक याद रखना है बस आपको, हर्याना सरकार ने रहोतक जिले में कितनी नई ग्राम पंचायतों को गठन को मंजूरी दे दी है, तो अभी हर्याना सरकार ने recently रहोतक जिले के अंदर जो है, तीन ग्राम पंचायतों के गठन को मंजूरी दी है, यानि कि ए option जो है, इस question का answer हमा बित है, और इसी वज़े से ग्राम पंचायतों के आम चुनाव से पहले ही, सरकार ने जो है, वो रहोतक जिले के इन ग्राम पंचायतों का गठन किया है, और इस परकार तीन पूरो पंचायत और तीन नव गठित पंचायतों की वाड बंदी जो हब की जाएगी, सर ये कौन कौन सी है देखो अधी सुचना के निसार मेहम की गराम पंचायत सेमान में सेमान पाना टोडर है मदीना गिद्रान नया नाम मदीना गिद्रान पर्थम है और में मदीना गिद्रान द्वित्य और रोतक खंड की गराम पंचायत सांगी में पाना दुदान नव गठित गराम प पूनम पूनिया ने पॉलेंड में वर्ड यूथ बॉक्सिंग चैंपियंशिप में गोल्ड जीता है पूनम पूनिया जो है ये रहने वाली है हिसार जिले के बुड़ाग गाउं की और इन्होंने रिसेंटली पॉलेंड के अंदर वर्ड यूथ बॉक्सिंग गोल्ड जीता है, सर्क कितने किलोग्राम भारवर्ग में, 57 किलोग्राम भारवर्ग में जीता है, ये भी पॉइंट याद कर देना, और फ्रांस की गैरोसी को 5-0 से हराया है, किसान की बेटी है ये, और बेसिकली इनका चोदा ताई कोई पुर्णम को जो है, ओडिसा में रेल बॉक्सिंग को चुना और उस गॉर्मन जोब को जो है इन्होंने छोड़ा एक बार के लिए और खेर जाहिर सी बार अच्छा ही तो काम किया, no doubt, कुछ ऐसा ही क्यूसन आपका अगला है कि हाल ही में किस जिले की विंका ने, 60 किलोग्राम भारवर्ग में, पॉलेंड में जो आपके AIBA UAVISU Cup Championship हुई है, उसमें गोल्ड जीता है, ये विंका कहां की रहने वाली है, विंका रहने वाली है, पानिपत की, बी आप्शन सही है इसका हमारा, ये इस टुर्नामेंट की बेस्ट बॉक्सर चुनीं गई है, इसलिए में आपको एक उस्सन बनाया है, 60 किलोग्र भारवर्ग में विंका ने जो है, वो देश का नाम रौसन किया है, पानिपत में कहां किये, पानिपत का एक गाउं है, सिमला मोलाना, इस गाउं की रहने वाली है, इन्होंने जबरदस्परदर्शन के साथ, कजाकिस्तान की जो जलिवडियाज जो है, उसको हराया है, और त का सहर कहते हो, आप लोग, पानिपत को टेक्स्टाइल मसीन के लिए परसिद जाना जाता है, और स्काई लार्क बहुत परसिद है यहां का, पहला अनपूर्ण वस्तर और अनाज बैंक भी पानिपत में स्थापित हुआ था, गुलाब के फूलों की पैदावार के लिए भी पानिपत को जरूर जाना करते हैं, यहां पर मैंने एक नाम AIBAB लिया था, International Boxing Association लिया था, इसका Headquarter लोजाने स्थापना 1946 में हुई थी, बेसिकली हर्याना से अब लगातार तीन बेटियों ने इसी पॉलाइंड में गोल्ड जीता था, दो बेटिया मैंने बता दी, एक एक तो रोतक की गीति का हुई, पानिपत की विंग का हुई, और हिसार की पूनव हुई, इन तीनों ने जो है ना रेसेंटली पॉलैंड में वर्ड यूथ बॉक्सिंग चैंपियोंसिप में जो हो गोल्ड जीता है, इपॉर्टन बात, याद करने वाली बात, आगे बढ़ हर्याना सरकार दवारा सुरू की गई हरी हरी योजना के तैद लावारिस बच्चों को क्या लाब मिलेगा, हर्याना सरकार के दवारा जो है, अभी रिसेंटली एक हरी हरी योजना सुरू की गई है, इसके तैद लावारिस बच्चों को, नेशलक स्कूल और उच्टर ये भी मिलने वाला है मतलब free school education मिलने वाला है higher education जो है वो भी free मिलने वाली है अनुकंपा के अधार पे रोजगार ठीक है न ये भी मिलेगा भई मकान खरीदने के लिए एक बार ब्याज मुक्त रिण ये भी मिलेगा भी one time interest free loan for buying a house तो all of these ही discussion का answer जो है वो बिल्कुल cheek होने वाला है देख भाल, पुनरवास, वितिय सहायता, निश्वलक स्कूल और उच्तर शिख्षा, अनुकंपा के अधार पे रोजगार मिलेगा, किसी के family में death हो जाती है तो जो है उसको job मिल जाएगी, टकनीकी सिख्षा, कोसल विकास, औधोगिक प्रिसिक्षन, मकान खरीदने के लिए एक बार ब्याज मुक्तरिन, ये सारी चीजे जो है हरी हरी योजना से मिलेगी, लावारिस बच्चों की पढ़ाई और नोकरी के लिए सरकार ने एक नई योजना त्यार की है, जिसका नाम है हरी हरी योजना, याद करने ल योजना के लिए 500 करोड रुपे का जो है वो अभी रिसेंटली कोविड कोस स्थापित किया है, ए आप्षन जो है इसका हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा, हर्याना सरकार ने कोविड मरीजों को दवाई, ऑक्सिजन और अन्य चिकित सा स्विधा देने के लिए, नए और पुर सबसे ज़रूरत है अरिया योजना उद्धमियों को छे महा तक अत्रिक्त उत्पादन खरीदने के साथ उनको रख रखाओ के लिए भी जो है गारंटी देने का काम करेगी यह पॉइंट आप लोगों को यहां से याद रखना है ठीक है आगे बढ़ते हैं कि लाकिफ्सन हमार परजिक्त कारयभार दिया है डॉक्टर साकेत कुमार को सी ओप्षन जो है इसका हमारा वो बिलकुँ छीक रहेगा डॉक्टर साकेत कुमार जो की आईए साधीकारी है इनको जो है फूड और ड्रग एड्मिस्ट्रेशन हर्याना का एडिशन प्रभार दिया गया है विजय है इनको एक्स्ट्रा कारय बहर भी सोब़ा गया है अभी रिसेंटली हाले में हर्याना माइनर मिनरल कंसेंशन स्टाकिंग ट्रांस्पोरेशन मिनरल और प्रिवेंशन ओफ इलीगल माइनिंग रूल्स दोहजार बारा और किस रूल्स में संसोधन को स्विक्रती दी गई है किसंद थोड़े से उलजेवे होते हैं पर बहुत ही अच्छे तरीके से याद रखने होते हैं Illegal Mining Rules 2012 और के साथ में कुन सा Rule है उसको मंजूरी मिली है इस Rule का नाम है हर्याना District Mineral Foundation Rule 2017 इसको recently जो है मंजूरी मिली है मुख्य मंत्री मनोहरलाल की अध्यक्सता में मंत्री मंडल की बैठक में हर्याना Minor Mineral Consention, Stocking, Transportation, Minerals and Prevention of Illegal Mining Rule 2012 और हर्याना District Mineral Foundation Rule 2017 में संसोधन को recently स्वीकरती मिली है इस Rule में भी कॉल्ड हर्याना Minor Mineral Consention, Stocking, Transportation, Mineral and Prevention of Illegal Mining Amendment Rule 2021 अब इनको 2021 रूल के नाम से माना जाएगा या बोला जाएगा ये बस इतना याद रखना है आपको किस हर्यानवी ने 19-वी राष्ट्री ए पेरा एथलेट चैंपियंशिप में कलब और बिसकस थ्रो में दो गॉल्ड जीते हैं अभी रिसेंटली जो है 19-वी राष्ट्री राष्ट्री पेरा एथलेट चैंपियंशिप में कलब और डिसकस थ्रो में दो गॉल्ड मेडल जीते हैं एकता भयान ने भी आप्शन्स आई है यह आपको फोटो में दिखाई दे रही होंगी हिसार जिले की रहने वाली है ठीक है एकता भयान इन्होंने रिसेंटली जो है बैंगलूरू में आयोजी थुई थी नैस्नल पेरा एथलेट चैंपियंशिप इसमें जो है दो गोल्ड जो है उद्देश को यह जिता चुकी है यह पॉइंट भी आपको याद रखना है चलिए बैईसी के साथ में यह लेक्चर तो समाप्त होता है और आप लोगों के लिए क्युस्टन होगा कि अमेरिका की प्रतिष्टित बिजनस पतरिका फॉब्स ने एशिया के 30 साल के बिवाडी की किस बेटी को स्थान दिया है सोनिया यादव सोमया यादव किर्ती सनेन या इन में से कोई नहीं बताइए विस्तार से इसके बारे में stay happy stay healthy आप लोग मुझसे जरूर connect रहिएगा मेरे दवारा पढ़ाए गए सभी lectures का update चाहते हैं तो आप मुझे telegram पे follow इसलिए test series है वहाँ पे star IQ education के नाम से play store पे application है आप उसे भी download कर सकते हैं thank you so much stay happy stay healthy